नमस्कार, मैं हूं अभय कुमार, आप देख रहे हैं Thoktantra. दोस्तों, अब तो आप जान ही गए होंगे चुनाव की प्रक्रिया 11 चरणों में होगी। नाम निर्देशन पत्र भरने के लिए भी आपको समय मिलेगा, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है, चुनाव की अधिसूचना जारी होने के बाद उम्मीदवार बनने के लिए नाम निर्देशन पत्र भरा जाता है। कहा कहने का मतलब है कि नामांकन। तो आज हम नामांकन की पूरी प्रक्रिया आपको बताएंगे, कैसे इस फॉर्म को आप भरेंगे और इस कहाँ से प्राप्त होगा और इसकी पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, जो जब अधिसूचना जारी हो जाती है, अधिसूचना जारी हो जाने के बाद जो सबसे पहला काम होता है, जिनको चुनाव में खड़ा होना होता है, सबसे पहले आरओ कटाते हैं। आरओ कटाते हैं, नामांकन शुल्क कटाते हैं। उस शुल्क के साथ आपको यह फॉर्म मिलता है, एक रसीद मिलता है और उसको फिर इसको अच्छे तरीके से भर के आपको जमा करना पड़ता है आरओ टेबल पर या पर या आर ए आर ओ टेबल पर। तो हम आपको बता दें कि यह कुल 15 पेज का जो यह है नाम नाम निर्देशन पत्र है, यह 15 पेज का जो है, जिसमें दो पन्ने जो होते हैं, एक प्रस्तावक के लिए होते हैं और एक अभ्यर्थी के लिए होते हैं। इसमें से आधे पन्ने जो होते हैं जो निर्वाची पदाधिकारी द्वारा भरा जाता है, जिसकी रिसीविंग आपको मिलती है। अब मैं आपको बता दूं कि जो एक होता है शपथ पत्र होता है अनुसूची वन कहिए, और एक अनुसूची टू होता है, दो शपथ पत्र होता है, एक उम्मीदवार के लिए और एक प्रस्तावक के लिए। या उसके बाद अनुसूची तीन होता है शपथ पत्र, और फिर अनुसूची तीन क ख होता है, क और ख एनेक्सचर। और ये ये जो जितने भी शपथ पत्र हैं वो शपथ पत्र नोटरी मजिस्ट्रेट द्वारा नोटरी मजिस्ट्रेट के सामने भरे जाते हैं। और उसके बाद अभ्यर्थी का जो बायोडाटा भरने का इस बार है, इसमें पूरी आपकी जानकारी देते हम पूरा दे देते हैं कि एकदम एक नंबर से पंद्रह पेज तक कैसे भरना है, वो आपको पूरी प्रैक्टिकल जानकारी दे रहे हैं। आप नजरें गड़ाए रखिएगा। और दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश यह है कि जब हम स्क्रीन पे जाएंगे तो ध्यान से सुनिएगा वीडियो। अगर आपके पास समय नहीं होगा तो बाद में वीडियो को देखिएगा, लेकिन ध्यान से शांत वातावरण में आप देखिएगा कि इसको कैसे भरा जाता है, सावधानी पूर्वक देखना है। और दोस्तों, आपसे गुजारिश यह है कि जब आप भरने के लिए नामांकन पत्र भरने के लिए सीख रहे होंगे तब आप शायद आपको याद नहीं रहे, इसलिए लाइक पहले कर दीजिएगा और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट में बताइएगा कि कैसा लगा। तो दोस्तों, हम चलते हैं स्क्रीन पे। देखिए, आपके सामने ये प्रपत्र छः हो गया। प्रपत्र छः नाम निर्देशन पत्र, यह पहला पेज है। अनुसूची पाँच पंचायत निर्वाचन, अब इसको हम भलो भरेंगे। भरते कैसे हैं तो देखिए यहाँ पर पहला पेज में आपको क्या भरना है, नाम नाम पत्र में जिला, यहाँ पर जिला लिखा हुआ है तो जिला हम कहीं आप ही बताइए कहीं भर देते हैं, लेकिन हम ए से शुरू करते हैं। मान लिया कि हम आरा भर दिए, आरा, ऐसे हम आरा लिख दिए, वह कहीं भी आपका जो जिला है सो लिखिएगा। उसके बाद आप प्रखंड, प्रखंड का नाम लिखेंगे। प्रखंड हम एक्स वाई जेड कुछ भी जो, जो भी आपका होगा प्रखंड का नाम लिख देंगे। और उसके बाद प्रवा प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र संख्या, अब देखिए ऊपर में इसको ध्यान से आपको समझ लेना है। प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र संख्या, हर क्षेत्र का एक निर्वाचन क्षेत्र संख्या होता है। मान लिया कि आपको वार्ड में चुनाव लड़ना है तो यहाँ पर उस पंचायत का जो है सो वार्ड का वो वार्ड लिखेंगे, वार्ड नंबर चार में है तो चार जो निर्वाचन क्षेत्र हो गया, दो है तो दो लिखेंगे। हम यहाँ पर कुछ भी लिख देते हैं, एक लिख देते हैं। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर ग्राम पंचायत के सदस्य, मतलब वार्ड के लिए तो सदस्य है, तो यहाँ पर हम जो भी ग्राम पंचायत नाम है, ग्राम पंचायत का अपना नाम जिस भी ग्राम पंचायत में है, डुमरिया में है, चाहे जो भी नाम है वो लिखना है। हम इसको ए बी सी डी जो भी आप भर दीजिएगा, ए बी सी डी जो भी आपके पास ग्राम पंचायत जो आप होगा। उसके बाद आपको ध्यान देना है, बाकी जो ये चीज है इसको ऐसे कट कर देना है, ऐसे ऐसे कट कर देना है, दोनों जगह कट कर देना है। अब अगर कोई मान लिया कि निर्वाचन क्षेत्र संख्या ग्राम कचहरी में, तो वहाँ क्षेत्र संख्या अपना डालेगा। ग्राम पंचायत का भी होता है एक क्षेत्र संख्या होता है, उसको डाल देना है। और बाकी जिस चीज में चुनाव लड़ना है उसका भरेंगे, जैसे वार्ड वाले पहला नंबर में भरेंगे, उसके बाद देखिए ग्राम का सरपंच के दूसरा नंबर में है, और मुखिया के लिए तीसरा नंबर में है, ग्राम कचहरी के सर, सरपंच के लिए देखिए ऊपर में ग्राम कचहरी के पंच के लिए था, यहाँ पर ग्राम कचहरी के सरपंच के लिए है। ये इसको हम सरपंच के लिए नहीं भरना है तो सरपंच के लिए काट देंगे, भरना है तो इसी को भरेंगे, बाकी को काट देंगे। ये देखिए पंचायत समिति दस सदस्य के लिए है, अगर भरना है तो इसको भरेंगे सिर्फ, बाकी को काट देंगे, ऐसे कट कर देंगे, ऐसे कट कर देंगे, ऐसे हम कट कर दिए। हम उदाहरण के लिए सिर्फ वार्ड का हम भर दे रहे हैं। अब उसके बाद देखिए लिखा हुआ, मैं उपयुक्त निर्वाचन क्षेत्र के उपयुक्त पद के लिए निम्नलिखित को अभ्यर्थी के रूप में नाम निर्दिष्ट करता हूं, करती हूं। अगर महिला होगी होगी तो कर्ता काट देंगे, पुरुष होंगे तो करती को काट देंगे। अभ्यर्थी का नाम फिर यहाँ पर लिखना है, अपना नाम लिखेंगे यहाँ पर जो भी नाम है, मान लीजिए राम सिंह नाम है तो राम सिंह लिख देंगे यहाँ पर, ऐसे पिता का नाम लिख देंगे यहाँ पर। उसके बाद डाक का पता मतलब पोस्ट ऑफिस, देखिए डाक का पता यहाँ पर लिखना है, पर पोस्ट ऑफिस यहाँ पर लिख देंगे, जो भी होगा पोस्ट ऑफिस का नाम लिख देंगे यहाँ पर अपना जो आपका जो पोस्ट होगा। उसके बाद प्रखंड का नाम लिखना है, जिस प्रखंड के आप निवासी है उसको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद जिला, जिला आप जिस जिला में है, जैसे हम आरा के लिए भरे थे तो आरा लिख दिए यहाँ पर। और उसके बाद देखिए, इसके बाद आपको इस पर भी ध्यान देना है, जो ग्राम पंचायत, आप यहाँ पर पंचायत के नाम लिखना है कि प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र संख्या, आपको जिस क्षेत्र संख्या से लड़ रहे हैं उसका, उस क्षेत्र संख्या का लिखें कि मतदाता सूची में क्रमांक, मतदाता सूची में कितने नंबर पर है उस पर प्रविष्ट है, यहाँ पर लिख देना है। तो इसको आप समझ लिए पूरा। अब देखिए यहाँ पर घोषणा यहाँ पर करना है, प्रस्तावक के लिए है। मेरा नाम, प्रस्तावक अपना नाम लिखेंगे, जो जिला, जिला यहाँ पर लिख देंगे, प्रखंड लिख देंगे, ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत का नाम लिखेंगे, जो भी ग्राम पंचायत होगा आपका। उसके बाद के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र संख्या, क्षेत्र संख्या यहाँ पर लिखना है। देखिए क्षेत्र संख्या की बात हर बार आ रही है, आप वार्ड से चुनाव लड़ रहे हैं तो उसका लिखिएगा मतदाता सूची क्रमांक पर, ये मतदाता सूची का क्रमांक फिर यहाँ लिखना है। ये है किसके लिए? ये है प्रस्तावक के लिए, प्रस्तावक का हस्ताक्षर या अंगूठे का निशान, यहाँ पर स्थान, यहाँ पर तारीख लिख देंगे, यहाँ पर हस्ताक्षर करेंगे, प्रस्तावक हस्ताक्षर करेंगे। उसके बाद यहाँ देखिए नीचे लिखा हुआ है जो लागू नहीं हो उसे काट देंगे, जैसे जो लागू नहीं है उसको हम काट दिए हैं ऊपर में, जब देखिए काट दिए हैं, यहाँ पर जो काट दिए हैं आप देख लीजिए, यहाँ पर काट दिए हैं, जो लागू नहीं है उसको काट देना है। उसके बाद देखिए, मैं ऊपर नामित अभ्यर्थी इस नाम निर्देशन के लिए अपनी सहमति देता हूँ, देते हुए द्वारा घोषणा करता हूँ, करती हूँ कि मैंने 21 वर्ष पूरी कर ली है, 21 वर्ष की आयु पूरी कर ली है। मेरा नाम, मेरे पिता का नाम देवनागरी हिंदी लिपि में सही से लिखा हुआ है, हिंदी में भरना है, आप ध्यान रखिएगा। मेरे, मेरे सर्वोत्तम ज्ञान और विश्वास के अनुसार मैं उपयुक्त निर्वाचन के लिए अर्हता, अर्हता हूँ, अर्हता हूँ, अन्यथा अर्हता नहीं हूँ। तो यहाँ पर अर्हता हूँ लिखना है, ठीक है। और उसके बाद देखिए हम दूसरा पेज में चलते हैं। दूसरा पेज में अगर आरक्षित सीट से चुनाव लड़ रहे हैं, आरक्षित सीट से चुनाव लड़ रहे हैं तो वहां पर अगर आरक्षण में लिखना तो लिखना है मैं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग जो सही है उसको मैं टिक लगा देना है। जैसे मान लीजिए अनुसूचित जाति तो अनुसूचित जाति में टिक लगा देना है अगर है तब। सक्षम प्राधिकारी द्वारा प्रदत्त जाति प्रमाण पत्र संलग्न कर रही हूँ। अगर आरक्षण लेना है, आरक्षण का लाभ लेना है तो उसके लिए जाति प्रमाण पत्र लिखना है, उसके लिए घोषणा भी करना है कि हम जाति प्रमाण पत्र दे रहे हैं सक्षम प्राधिकारी के। यहाँ पर स्थान, यहाँ पर तारीख और यहाँ पर अभ्यर्थी हस्ताक्षर करेंगे या अंगूठे का निशान लगाएंगे। अब ये देखिए इसको नहीं भरना है, इस चीज ध्यान दीजिएगा, इसको आपको नहीं भरना है, ये निर्वाची प्राधिकारी द्वारा भरा जाएगा। ये दूसरे पेज की बात कर रहे हैं, पहला पेज आपको बता दिए हैं।
अब उसके बाद देखिए ये, ये पूरा जो है से निर्वाची पदाधिकारी भरेंगे यहाँ तक। इसके बाद इस पर ये निर्वाची पदाधिकारी ये भी रसीद की संहिता सूची सब करना है, इसको रसीद संख्या जो आप है सो देंगे, वही निर्वाची पदाधिकारी भरेंगे, वहीं पर ये साइन करेंगे। दूसरा पेज खत्म हो गया। अब तीसरा पेज में आपको शपथ करना है। देखिए यह शपथ पत्र है, शपथ पत्र है। शपथ पत्र में आपको यहाँ पर लिखना है, मैं अपना नाम लिखना है, पिता या फिर पति का नाम लिखना है, यहाँ पर, यहाँ पर अपना नाम लिखना है और उसके बाद उम्र लिखना है, जो आपका उम्र है वो उम्र लिखना है। यहाँ पर गांव लिखना है, ग्राम लिखना है, थाना लिखना है, जिला लिखना है यहाँ पर। और अब बिहार का निवासी हूँ, शपथ घोषणा करते हूँ, करता हूँ कि मैं अपना नाम निशान पत्र ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत का नाम लिखना है। उसके बाद मुखिया या ग्राम कचहरी के सरपंच या ग्राम पंचायत के सदस्य, यहाँ पर पद का नाम लिखना है। वार्ड सदस्य तो वार्ड सदस्य, मुखिया तो मुखिया, और जो है उसको काट देना है कि सदस्य ग्राम कचहरी, पंचायत समिति, जिला परिषद, जो जो भी है उसको क्षेत्र संख्या यहाँ पर लिख देना है। और जो मान लिया कि जो सरपंच जो जिस पद में है उसी पद को टिक देना। सरपंच चुनाव लड़ना है तो सरपंच में टिक लगा दिए। यहाँ पर लिखना। उसके बाद देखिए के लिए निर्वाचन दाखिल कर रहा हूँ, मैं अपने बिहार राज्य पंचायती अधिनियम दो हज़ार छह के धारा एक सौ छत्तीस उपबंधों को पूर्णतः अवगत हूँ कि मैं बिहार पंचायत राज अधिनियम 2006 धारा 136 के तहत कचहरी चाहे जो भी है, जो इसमें है, जो जिस पद के लिए लड़ना है उसको टिक लगा देना है। जिला परिषद के रूप में निर्वाचन के लिए अथवा निर्वाचन के बाद अपने पद पर बने रहने के लिए अनहरित नहीं हूं, मतलब हम उसकी योग्यता रखते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पर देखिए शपथकर्ता का हस्ताक्षर और स्थान और दिनांक। लेकिन एक चीज आपको हम बता दे रहे हैं कि ये जो सारे चीज जो होते हैं ये आपके नोटरी मजिस्ट्रेट भरेंगे, आपके नोटरी मजिस्ट्रेट भरेंगे। ये एफिडेविट है, इसी पर एफिडेविट करवा लेना है। एफिडेविट पत्र यही है, इसी पर एफिडेविट करवा लेना है। यहाँ पर लिखा हुआ है कार्य कार्यपालक दंडाधिकारी नोटरी पब्लिक के समक्ष शपथ लिया जाएगा, उनके समक्ष ही यह भरा जाएगा, ये नोटरी वाले बना देते हैं। तो इसको ये हो गया। अब हम लोग देखते हैं शपथ पत्र दो। देखिए अनुसूची दो, देखिए एक चीज ध्यान दीजिएगा आप यहाँ पर, ये अनुसूची एक है, अनुसूची एक है और ये जो नोटरी द्वारा भरा जाएगा जिसको शपथ कहते हैं, कहते हैं, जिसको एफिडेविट कहते हैं। लेकिन एक जो है से खुद से भी शपथ पत्र देना है। देखिए ये हो गया शपथ पत्र दो, ये दोनों ये जो दो शपथ पत्र है यह अभ्यर्थी के लिए एक, एक मतलब जो चुनाव लड़ेंगे वह देंगे शपथ पत्र, और एक प्रस्तावक देंगे। देखिए दोनों के लिए है, तो ये इसको दो एथी में भरना है, ये दो रहेगा इसमें पंद्रह पेज में ये दो शपथ पत्र जो अनुसूची दो का है यह दो पृष्ठ रहेगा। इसमें भी उसी तरह से अगर अभ्यर्थी के लिए भरना है तो अभ्यर्थी अपना नाम लिखेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर पिता या पति का नाम लिखेंगे, उम्र लिखेंगे, ग्राम लिखेंगे, थाना लिखेंगे, जिला लिखेंगे। और उसके बाद देखिए कि मेरा नाम लिखित ग्राम पंचायत निर्वाचन क्षेत्र के लिए गठित मतदाता सूची में दर्ज है। यहाँ पर देखिए इसको ध्यान से भरना है। जैसे कर, क्रमांक एक में यहाँ पर, यहाँ पर एक में लिखिएगा, जिला का नाम यहाँ पर लिखिएगा, यहाँ पर क्रमांक लिखिएगा, प्रखंड का नाम यहाँ पर लिखना है, उसके ग्राम पंचायत का नाम यहाँ पर लिखना है, मतदाता सूची में क्रमांक यहाँ पर ध्यान से भरना है, जितना मतदाता सूची में क्रमांक है उसको भर देना है। अब देखिए यहाँ पर घोषणा करना है कि मैं सिर्फ जिला, जिला का नाम लिखना है, प्रखंड और पंचायत निर्वाचन क्षेत्र के लिए गठित मतदाता सूची में मेरा नाम दर्ज है कि मतदाता के रूप में निर्वाचन हेतु अभ्यर्थी होने का अधिकार एवं मताधिकार का उपयोग करूंगा तथा मैं किसी अन्य पंचायत जिसके निर्वाचन क्षेत्र के लिए गठित मतदाता सूची में मेरा नाम दर्ज है, मैं निर्वाचन हेतु अभ्यर्थी अथवा मतदाता के रूप में अधिकार का उपयोग नहीं करूंगा। बहुत से लोग पूछते हैं कि मतलब कि मेरा दो जगह तीन जगह नाम है, तुम चुनाव लड़ पाएंगे कि नहीं लड़ पाएंगे। देखिए जहां से आप चुनाव लड़ना होगा लड़ना पड़ेगा, लेकिन यही शपथ पत्र आप दे देते हैं तो आप कहीं से भी चुनाव लड़ सकते हैं। जहां से देखिए यही शपथ पत्र है कि अगर कहीं नाम है तो फिर मैं वहां नहीं करूंगा, मैं सिर्फ यहां अपना मताधिकार का प्रयोग करूंगा, उसको इसको करना है। और ये भी बता दें, शपथ पत्र जो तीन तीन मतलब तीन कॉपी में करना है, एक तो नोटरी द्वारा खुद अब वो बना के देंगे, उसके बाद ये अनुसूची एक, फिर अनुसूची दो में दो शपथ पत्र करना है, एक अभ्यर्थी करेंगे और दूसरा जो है से प्रस्तावक करेंगे। तो अभ्यर्थी वाला हम पहले बता रहे हैं, यहाँ पर स्थान और दिनांक देते हुए यहाँ पर शपथकर्ता का हस्ताक्षर रहेगा और फिर यहाँ पर नोटरी मजिस्ट्रेट का मुहर साइन जो भी रहेगा ये वकील साहब आपको बना देंगे, नोटरी मजिस्ट्रेट बना देंगे। अब हम देखते हैं इसी को इसी, इसी तरह से दूसरा रहेगा, दूसरा भी रहेगा, मतलब उस, उसमें जो अनुसूची दो है उसमें दूसरा भी भरना है, मतलब तीन एफिडेविट आपको कराना है, उसको उसके बारे में भी समझ लीजिए। जैसे सेम रहेगा, इसी तरह का सेम रहेगा, और देखिए इसी तरह का सेम रहेगा, लेकिन ये तीन है, देखिए दो, दो का दिखाते हैं आपको हम, ए, दो देखिए, हाँ दो, इसमें कुछ नहीं, अभ्यर्थी के जगह पे यहाँ पे प्रस्तावक का रहेगा, अभ्यर्थी के जगह पे यहाँ पे अभ्यर्थी के जगह पे प्रस्तावक में टिक लगेगा, बाकी चीज उसी तरह से भरा जाएगा। और उसके बाद वो भी प्रस्तावक भी यही करेंगे, यही शपथ देंगे कि हम कहीं और दूसरे जगह अपने मताधिकार का प्रयोग नहीं करेंगे। इसी भी ध्यान रखिएगा, मैं मैं बार बार बताता हूं कि जो प्रस्तावक है उसको बनाने में आप ध्यान रखिएगा। अगर कोई आपका प्रस्तावक बन गया, उसका दो जगह नाम है और दूसरे जगह जाके मत दे दिया, तो भी आपका अगर विपक्षी पक्ष, पक्ष चाहे तो इस शपथ पत्र के जरिए आपका नामांकन भी रद्द करवा सकता है, या चुने जाइएगा उसको भी आपका पद पर भी खतरा मंडरा सकता है। इसलिए आप, मैं कहता हूं कि बहुत ही नज़दीकी आदमी को ही प्रस्तावक बनाइएगा। देखिए सेम चीज है, बस यहाँ पर जो शपथकर्ता प्रस्तावक हो जाएंगे और यहाँ पर हस्ताक्षर कर देंगे, यह हो गया। यह ले, लेकिन यह वकील साहब मतलब नोटरी मजिस्ट्रेट के सामने ही यह भरा जाएगा। ये तीनों चीज आप समझ गए। अब अनुसूची एक, एक पृष्ठ में सिर्फ आवेदक करेंगे और अनुसूची दो है उसमें यह घोषणा करना होता है कि मेरा नाम सिर्फ यही है और सिर्फ हम यही अपने मत का प्रयोग करेंगे। अब देखिए ये सारे चीज जो है से ओ इसको नोटरी के समक्ष ही भरना है। ये पूरा शपथ पत्र आपको, ये शपथ पत्र अनुसूची तीन हो गया। अनुसूची तीन में भी अभ्यर्थी का हस्ताक्षर रहेगा, लेकिन इसमें बात दूसरा शपथ दूसरा करना है। देखिए इसमें ही लिखना है बिहार पंचायती राज अधिनियम यथा संशोधित धारा 125 क वन के प्रावधानों के अंतर्गत मैं अपना नाम यहाँ पर, पिता या पति का नाम, उम्र, ग्राम और थाना, यहाँ पर ग्राम, यहाँ थाना, जिला, यहाँ पर देखिए शपथ लेता कि मैं अपना नाम जैसा पत्र ग्राम पंचायत, पंचायत के नाम लिखना है। अगर जिला परिषद में लिखना है तो उसमें तो प्रखंड का नाम लिखेंगे। ग्राम पंचायत के मुखिया, ग्राम कचहरी सरपंच, ग्राम पंचायत सदस्य, मतलब जो भी है उसको यहाँ पर इसको भरना है। और जिला परिषद में है तो यहाँ पर भरेंगे, जिला परिषद सदस्य के लिए निर्वाचन हेतु दाखिल कर रहा हूँ। अब देखिए शपथ क्या आप ले रहे हैं कि मैं बिहार पंचायत राज अधिनियम धारा 2006 यथा संशोधित कचहरी ग्राम कचहरी मुखिया समिति परिषद के लिए नामांकन पत्र अनुसूची आवश्यक संलग्न जानकारी दे रहा हूं। संलग्न एनेक्सर द्वारा मेरे द्वारा अंकित सूचनाएं विश्वास और जानकारी में सही है। यहाँ पर गवाह का हस्ताक्षर आप ध्यान दीजिए, जब भी शपथ पत्र आप देते हैं चुनाव लड़ने जाइएगा तो, तो आपको दो गवाह चाहिए, दो गवाह, दोनों गवाह का पूर्ण मतलब हस्ताक्षर, पूरा हस्ताक्षर, इसमें भी गवाह का पूरा हस्ताक्षर और इसमें आपका हस्ताक्षर हो गया, अभ्यर्थी का, उम्मीदवार का, यहाँ पर स्थान और दिनांक, और इसमें लिखा गया है कि इसको जो लागू नहीं है उसको काट देंगे। जैसे मान लीजिए आप जिला परिषद नहीं लड़ रहे हैं तो उसको काट देंगे, ग्राम कचहरी से नहीं लड़ रहे हैं तो काट देंगे, वार्ड सदस्य से लड़ रहे हैं तो उसको छोड़ देंगे। इस तरह से इसको भरना है। इसको भी नोटरी मजिस्ट्रेट के समक्ष ही इसको शपथ भरवाना है, समत शपथ करना है। अब देखिए एनेक्चर थ्री हो गया, ये भी हो गया एनेक्चर थ्री का। अब इसमें भी ग्राम पूरा इसमें दिया हुआ है धारा, और उसको जो पहले में था उसमें भी है, इसमें भी नाम निर्देशन पत्र, निर्देशन क्षेत्र संख्या यहाँ पर लिखना है, बाकी चीज नाम जिला पर और पद तो यहाँ पर टिक लगा देना है। अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, क्या आप किसी न्यायालय द्वारा, देखिए आपको बता रहे थे ना कि आचरण प्रमाण पत्र की आवश्यकता है कि नहीं है, तो उसमें देखिए यही मेन हो गया। अब ये एनेक्चर अनुसूची तीन में इसमें आपको घोषणा करना है कि आपको न्यायालय द्वारा कारावास से अर्थदंड किए गए हैं, तो यदि हाँ तो उसका विवरण देना है, न्यायालय का नाम लिखना है, दंडित किए गए तिथि और वाद संख्या लिखना है, किए गए अपराध की प्रकृति लिखना है, अधिनियम धाराओं का विवरण सहित लिखना है, दिया गया दंड आपको क्या दंड मिला है वही लिखना है, काराधीन रहने की अवधि यदि आप जेल में रहे तो कितने दिन रहे हैं उसको लिखना है, कारावास से मुक्ति अगर जेल से कब छूटे हैं उसको लिखना है। मतलब पूरा कैरेक्टर सर्टिफिकेट समझिए कि आपका यही है, अलग से बनवाने की जरूरत नहीं है। उपरोक्त दंडादेश के विरुद्ध कोई अपील या पुनर्विचार आवेदन दिया दाखिल किया गया है तो अगर मान लिया कि आप अपील में गए हैं, आप पर केस है, तो उसमें न्यायालय का नाम लिखना है, दायर अपील आवेदन क्या स्थिति है, लंबित है या निष्पादन हो गया उसको लिखना है, निष्पादन अगर हो गया तो निष्पादन की तिथि, पारित आदेश के संक्षिप्त विवरण भी यहाँ देना है, और क्या आप ये पूरी आपको जानकारी दे देना है। अगर आप न्यायालय में अगर आप पर कोई मुकदमा है और उस पर आरोप लगा है, अगर मुकदमा की स्थिति के बारे में एनेक्चर थ्री में माने अनुसूची तीन में क में दे देना है। इसका फिर ये दोनों तरफ है, मतलब बता दे रहे हैं, और एक तरफ इधर भी है, उसी के बारे में पूछा जा रहा है। यदि आपके विरुद्ध किसी मामले में संज्ञान लिया गया है, हाँ तो निम्न विवरण दे। देखिए अगर संज्ञान लिया गया है तो उसका निम्न विवरण भी मांगा गया है, अधिनियम, न्यायालय का नाम, ये पूरा आपको बायोडाटा दे देना है। उसके बाद यहाँ तक तो सिर्फ आप अगर केस है और सजा पाए हैं उसकी जानकारी देना है। अब देखिए मतलब एक दो तीन तक, चौथा में अपनी परिसंपत्ति, पति पत्नी दोनों के आश्रितों सहित सबका विवरण देना है, अपनी संपत्ति का विवरण देना है। इसमें अनेक्चर तीन में चौथे कॉलम में आपको अपनी संपत्ति का विवरण देना है, पति पत्नी दोनों के अगर हैं तो पत्नी लड़ रही तो पति का विवरण, कृषि योग्य भूमि, शहरी भूमि कितना है, भवन है, अगर उपरोक्त स्थिति माप एवं वर्तमान बाजार मूल्य, अगर यहाँ पर यह भी लिखना है कि कितने कीमत की यह संपत्ति है उसको भी लिख देना है। ये अचल संपत्ति हो गया। चल संपत्ति में नगद, bank balance, fix deposit, bond, share, वाहन आभूषण तथा उसकी वर्तमान कीमत बताना है, कितना के आपका गहना है और कितना वजन का है।
अपने पति पत्नी आश्रितों और दायित्वों के वित्तीय संस्थाओं बकायों का पूर्ण, अगर आप लोन वोन लिए हैं तो उसको भी बता देना है, अपनी शैक्षणिक योग्यता भी बताना है, कहाँ तक पढ़े हैं, और उसके बाद यहाँ पर घोषणा करना है कि मेरे मैं घोषणा करता हूँ कि मेरी सूचनाएं सही और जानकारी है। अभ्यर्थी का हस्ताक्षर यहाँ हो जाएगा, यहाँ पर स्थान, यहाँ पर तिथि, और अगर आपके पास कुछ अगर थी है तो प्रमाण भी दे देना है। अगर आयकर रिटर्न देता है, देते हैं, प्रॉपर्टी टैक्स देते हैं तो उसका भी आप प्रमाण दे देना है आपको। अब हम लोग चलते हैं सबसे अंतिम पेज पर, देखना है अभ्यर्थी का बायोडाटा। देखिए अपना बायोडाटा भी आपको ये भरना है, इसको लगाना है। देखिए अनुसूची तीन क में है पंचायत क्षेत्र निर्वाचन क्षेत्र का नाम सब साफ साफ हिंदी में भरना है, जिला, पंचायत क्षेत्र का नाम, प्रखंड, पद के आरक्षण की स्थिति, पद का नाम, अभ्यर्थी का नाम, लिंग, पुरुष स्त्री है तो स्त्री है तो स्त्री को सही करेंगे, पुरुष है तो पुरुष को करेंगे, अगर थर्ड जेंडर है तो थर्ड जेंडर को करेंगे। पिता पति का नाम यहाँ पर लिखना है, पता पूरा लिखना है, प्रखंड, ग्राम, थाना, पोस्ट, जन्म तिथि यहाँ पर लिख देना है, शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर लिखना है, पूरा बायोडाटा यहाँ पर दे देना है। विवाहित है, विवाहित है पूरा लिखना है, विवाहित है तो पुत्र पुत्री कितना है लिखना है। उसके बाद अगर किस जाति से आते हैं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, उसको भी लिख देना है। पेशा लिखना है, क्या आप करते हैं, वार्षिक आय लिखना है, किस विषय में। अगर देखिए सबसे बड़ी बात है कि अभी इस बार के कॉलम जोड़ा गया है कि अगर आप में कोई विशेष रुचि है, कला, संस्कृति, समाज सेवा, खेलने में रुचि है तो उसको भी लिखना है। अपना मोबाइल नंबर यहाँ लिख देना है, क्या पंचायत में अगर पहले भी अगर आप चुनाव जीत के किसी पद पर हैं तो उसको भी लिखना है, पद का नाम और कब निर्वाचित हुए थे, अभ्यर्थी का हस्ताक्षर। तो यह हो गया पूरा कंप्लीट जो है से पूर्ण Tutorial हो गया यह नाम निर्देशन पत्र का। और यह जो इतना भर लेने के बाद आपको हम आप लोग हम समझते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा कि यह पूरा इस तरह से भर लेना है। और बात है शपथ पर जो भी करना है नोटरी के समक्ष करना है तो उसको तो आप कर ही लेंगे। और मेन मुख्य ध्यान देने वाली बात यह है कि जो भी पढ़ना है हिंदी में साफ-साफ लिखना है। और आपको बता दें कि अधिकतम दो सेटों में आप नामांकन कर सकते हैं। दोस्तों आपकी सुविधा के लिए सिर्फ आपके बीच में यह, यह पेपर था और मेरी कलम थी और मैंने प्रयास किया कि आपको सही सही जानकारी दे दिया जाए। और फिर भी अगर कुछ कंफ्यूजन रह गया होगा तो कमेंट करके आप जरूर पूछिएगा। और अगले वीडियो में मिलते हैं जिसमें हम Panchayat Chunav से जुड़े 25 प्रश्नों का जवाब देंगे। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।